स्वागतम दोस्तों उजेन में महाकालेश्वर मंदिर के इलावा आप मंगलनाथ जा सकते हैं यह वन अफ ता में टेंपल्स है जो में सिटी है वहां से यह कुछ दूरी पे हैं आप में सिटी से आटो कर सकते हैं को मंगलनाथ पहुँशने में 7-8 निनिट लगेंगे और आट तो वाले 300 लेते हैं जिसमें वो 5-6 मंदिर आपको और गुमा देंगे तो आप यहाँ पे जा सकते हैं जिन लोगों को मांगलिक दोश होता है जिने मांगलिक पूजा करवानी होती है उनके लिए है सबसे उत्तम स्थान है यहाँ पे मंगल भगवान का जनम हुआ था इसलिए इसकी खासियत और बढ़ जाती है मांगलिक पूजा के अलावा यहाँ पे काल सर्प दोश पूजा भी होती है काल सर्प दोश की पूजा वैसे तो त्रिम्बकेश्वर नासिक में सबसे अच्छी होती है लेकिन जो दूसरा उत्तम स्थान है वो मंगलनात मंदिर है तो मांगलिक पूजा में यहाँ पे जो बहुत ही फेमस पूजा है वो है भात पूजा जिससे भात से मंगल भगवान की पूजा होती है पूजा की डिटेल्स मैं आपको अगली वीडियो में जरूर दूँगी उसके लिए अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और वीडियो अपडेट्स आपको जल्दी मिल जाए उसके लिए आप बैल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें इसके बाद हम सिद्वट मंदिर गए थे दुनिया में ऐसे सिरिफ चार ऐसे वट वरिक्ष हैं जो हजारों सालों से भी पुरान सुनी है वो बेताल भी इसी पेड़ पर उल्टा लटकता था यह जगा फेमस है काल सर्प दोश पूजा करवाने के लिए और पिंडदान करवाने के लिए भी तो आस मंदिर में आपको जरूर जाना चाहिए अगर आप उज्जेन जाएगो अब हम चलते हैं काल भेरव मंदिर यह उज्जेन के प्रसिद मंदिरों में से एक है यहां के खासियत यह है कि यहां काल भेरव भगवान को प्रसाद के रूप में दारू चड़ाई जाती है अईसा क्यूं होता है इसके बारे में आज तक किसी को नहीं पता चला है यह मंदिर इसलिए प्रसिद है क्यूँकि यहां जब भगवान को प्रसाद के रूप में दारू भेरव भेट की जाती है तो जिस पात्र में वो दारू होती है उनके हुटों के पास वो पात्र ले जाते ही उस पात्र से दारू अपने आप ही कम होने लगती है इस चमतकार को देखने के लिए लोग दूर दूर से यहां आते हैं चमतकारी बाबा काल भेरफ का आशिरवाद लेने आपको यहां जरूर ही जाना चाहिए इसके बाद हम गए थे गड़काली का मंदिर यह एक ऐसा मंदिर है जहां तंत्र साधना के लिए दूर दूर से तंत्रिक आते हैं यह मंदिर महाभारत के टाइम का है लेकिन जो मूर्ती है वो सित्यूप के वक्त की है इसलिए इसकी काफी एहम्यत है यहां भी आपको जरूर जाना चाहिए गड़काली का मंदिर के पास ही ब्रत हरी गुफा है आप यहां भी जरूर जाएं इस गुफा में विक्रमादित्य के सौतेले भाई ब्रत हरी साधना करते थे और साथ ही प्राचीन काल में चारो धाम जाने के लिए यहां से एक रास्ता निकलता था जो फिलाल बंद करके रखा गया है ऐसी मान्यता है इस जगह पे चारो धाम के पुन्य प्राप्त होते हैं सबसे पहले हम अंदर चलते हैं गुफा नंबर एक में आपको अंदर थोड़ा ध्यान से चलना होता है जुपके चलना होता है जैसा आप देख सकते हैं यहां नीचे उतरने का रास्ता है रास्ते काफी संक्रे हैं अंदर थोड़ा सफ़केटिंग भी है लिंग के पीछे जो रास्ता आप देख रहे हैं वही है चारो धाम जाने का रास्ता जैसा आप पढ़ सकते हैं यहां लिखा है चारो धाम का पुन्य यहां प्राप्त होता है अभी इस रास्ते को बंद करके रखा गया है यहां आपको थोड़ा जुक्के चलना पढ़ता है और साथ ही यहां पे कुछ शिवलिंग भी आपको दिखेंगे यहां पे श्री नील कंटेश्वर महादेव की शिवलिंग रखी गई है अगर आप इन मेंन मंदिरों के बारे में जानना चाते हैं या आपने मिस कर दिया हो मेरे वीडियो में तो आप पार्ट वन जरूर देखें मेरा वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद ऐसी ही अमेजिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब और लेटिस वीडियो अपदेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद